So hello everyone, welcome back to the channel. तो जो हमारी सीरीज चल रही है जिसमें हम आपका BSc second semester mathematics का जो सिलेबस है उसे हम सॉल्व कर रहे हैं, है ना। और जो आपका चैप्टर चल रहा है वो है Beta एंड Gamma functions. तो आज का जो आपका यहाँ पे लेक्चर है वो है लेक्चर नंबर थ्री। जो इससे पिछले दो वीडियोज़ हैं, ठीक है, तो मैं आपको यहाँ पे जो है हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप पहले उनको जा करके देखो। उससे क्या होगा, आपको इस टॉपिक की और ज़्यादा जो क्लैरिटी है वो आ जाने वाली है और किस टाइप से जो हम प्रूफ्स हैं उनको करते हैं वो भी आपको समझ में आ जाने वाला है, ठीक है। तो आप जो है जो पिछली दो वीडियो है उनको पहले जो आप कंप्लीट करो, उसके बाद हम इस वीडियो को जो है कंटिन्यू करेंगे। तो अब देखो जो हमने आज यहाँ पर प्रूव करना है वो है आपका यहाँ पे जो आपका गामा फंक्शन है उसकी एक प्रॉपर्टी है, उसको हमने यहाँ पे प्रूव करना है। और जो अपना क्वेश्चन है इसे देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो आपका लेफ्ट हैंड साइड है वो है इंटीग्रेशन, और जो आपकी लोअर लिमिट है वो है जीरो, और जो अपर लिमिट है वो है इनफाइनाइट, ठीक है। और एक्स की power n minus one multiplied में, ठीक है, ई की पावर माइनस का a x d x is equals to gamma n upon a की पावर एन, ठीक है। तो इस चीज़ को हमने प्रूव करना है। अब देखो इसको हम प्रूव उसी प्रॉपर्टी से करेंगे जिसको हमने इससे ठीक जो हमारा पिछला वाला लेक्चर था उसमें हमने देखा था। तो वाली जो प्रॉपर्टी थी उससे ही हम इसको जो है स्टार्ट करेंगे और उसी का यूज़ करके हम यहाँ पे इसको प्रूव करने वाले हैं, ठीक है। तो देखो फटाफट से शुरू करते हैं। तो जो हमने पिछले लेक्चर में जिस प्रॉपर्टी को हमने प्रूव किया था वो आपका था यहाँ पे gamma n is equals to, ठीक है, मैंने यहाँ पे लिख दिया we know that integration, जो आपकी लोअर लिमिट है वो है जीरो और जो अपर लिमिट है वो आपकी यहाँ पे इनफाइनाइट, ठीक है, एक्सपोनेंट की पावर माइनस का एक्स, ठीक है, मल्टीप्लाइड में एक्स की पावर एन माइनस वन और कितना आ जाएगा डी एक्स, ठीक है। ये चीज़ आपको जो है याद होगी, ठीक है। तो इसको बना लेते हैं यहाँ पे इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। इसी का यूज़ करके हमने क्या करना है यहाँ पे, जो आपका ये वाला है ना, जो आपके यहाँ पे गामा फंक्शन की जो ये वाली प्रॉपर्टी है इसको हमने यहाँ पे प्रूव करना है। तो देखो अब यहाँ पे हम जो है इसकी स्टार्टिंग कैसे करेंगे, ध्यान समझना। हम यहाँ पे कुछ चीज़ों को लेट कर लेंगे, ठीक है, मान लेंगे। क्या मानेंगे, देखो ध्यान समझना कि जो आपका एक्स है ना उसको हम यहाँ पे ए वाई के इक्वल टू मान लेंगे, ठीक है। इसी टाइप से जो आपका यहाँ पे क्वेश्चन होगा, जो आपका एक्स है उसको हम एज्यूम कर लेंगे ए वाई के बराबर, ठीक है। अब जो एक्स की वैल्यू हमने ए वाई लिखी है इसका हम यहाँ पे क्या कर देंगे, डिफ्रेंशिएशन कर देंगे, है ना। चलो इसका हम यहाँ पे क्या कर देंगे, डिफ्रेंशिएशन कर देंगे। तो देखो जब इसका डिफ्रेंशिएशन होगा तो कितना आ जाएगा डी एक्स, ए आपका कांस्टेंट है सेम रहेगा, और कितना आ जाएगा डी वाई, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, एक्स को एज्यूम कर लिया ए वाई के बराबर और उसका फिर जो है डिफ्रेंशिएशन कर दिया तो आ गया डी एक्स की वैल्यू आ गई is equals to A d y के बराबर, ठीक है। इतनी बात आपको मेरी समझ में आ गई होगी। चलो अब क्या करने वाले हैं, देखो जो हमने एक्स की और जो डी एक्स की वैल्यू निकाली है इसको हम पुट कर देंगे इक्वेशन नंबर वन में, ठीक है। तो लिख देते हैं putting the value of x and dx in equation one, ठीक है। तो क्या करने वाले हैं, जो आपकी x की और जो dx की वैल्यू है उसको इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देंगे, ठीक है। तो कर देते हैं, देखो क्या हो जाएगा, गामा एन की जगह आपका जो है गामा एन ही रहेगा, यहाँ पर कोई चेंजिंग होने वाले है नहीं, ठीक है। इंटीग्रेशन जीरो से और इनफाइनाइट, ठीक है। एक चीज़ यहाँ पे, ठीक है। अब देखो क्या होने वाला है, यहाँ पे मैं साइड में कर देता हूँ, देखो ध्यान समझना, देखो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जो आपका मेन फंक्शन था ना, ये वाले फंक्शन जो आपका यहाँ पे फॉर्मूला है या फिर बोल सकते हैं जो आपके यहाँ पे प्रॉपर्टी है, इसमें जो आपका मेन फंक्शन था वो था एक्स, ठीक है। अब हमने क्या किया, जो आपका एक्स है उसको हमने वाई के जो टर्म्स है उसमें चेंज कर दिया। तो इसका मतलब कि जो आपके यहाँ पे एक्स की जो लोअर लिमिट थी वो थी जीरो और जो एक्स की अपर लिमिट थी वो थी यहाँ पे इन्फाइनाइट। तो इसका मतलब हमने क्या किया, एक्स को वाई के जो टर्म्स है उसमें हमने चेंज किया है। तो इसका मतलब क्या है कि जब हमने एक्स को वाई के टर्म्स में चेंज किया तो इसकी लिमिट्स भी क्या होंगी, चेंज होंगी, ठीक है। तो इसको बोल देते हैं चेंजिंग लिमिट्स, ठीक है। जो आपका यहाँ पे लेक्चर नंबर वन है उसमें भी हमने इसी टाइप का जो क्वेश्चन किया था, तो अगर आपने वाली वीडियो देखी होगी तो आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी कि मैं यहाँ पे आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, तो देखो क्या हो जाएगा अब यहाँ पे, जब देखो एक्स की वैल्यू क्या थी, जीरो है ना, मतलब जो आपकी एक्स की लोअर लिमिट है वो जब जीरो थी तो देखो क्या हो जाएगा, अगर हम यहाँ पे पुट कर दें तो तब जो है देन वाई की जो यहाँ पे वैल्यू है वो भी कितनी हो जाएगी, जीरो, है ना। अगर हम यहाँ पे देखो, है ना, हम इस जो एक्स है इसकी जगह हम जीरो पुट कर देंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो बाय ए, तो वाई भी कितना हो जाएगा, जीरो, ठीक है। इतनी बात आपको मेरे समझ में आ गई होगी। चलो अब क्या था, देखो जब एक्स की जो आपकी यहाँ पे अपर लिमिट थी वो थी इनफाइनाइट, देन ठीक है, तो जो आपका y है वो भी क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट, ठीक है। अगर हम यहाँ पे है ना इसमें x is equals to a y में अगर हम x की जगह इनफाइनाइट रख देंगे तो y भी कितना हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि हमने यहाँ पे लिमिट्स तो चेंज की पर यहाँ पे लिमिट्स चेंज हुई नहीं, ठीक है। एक बार फिर से समझ लो, मैं एक बार फिर से जो आपको यहाँ पर रिपीट कर देता हूँ, ठीक है, किसी प्रकार की कोई यहाँ पर कंफ्यूजन नहीं रहनी चाहिए। देखो क्या है, जो आपका ये फॉर्मूला है या फिर जो, जो आपकी यहाँ पे प्रॉपर्टी है गामा फंक्शन की, यहाँ पर जो आपका मेन फंक्शन है वो है एक्स, ठीक है। पर हमने क्या किया, हमने इसको यहाँ पे लेट कर लिया, हमने इसको यहाँ पे एज्यूम करके हमने इसको x is equals to a y के बराबर मान लिया, ठीक है। अब क्या होगा, देखो यहाँ पे जो मेन फंक्शन है वो क्या बन जाएगा, वाई, ठीक है। जो एक्स की यहाँ पे लिमिट थी वहाँ पे फिक्स थी, जो एक्स की लोअर लिमिट थी वो वो थी जीरो, और जो एक्स की यहाँ पे अपर लिमिट थी वो थी इनफाइनाइट, ठीक है।
और जो एक्स की लिमिट्स हैं, फिर मैंने वहाँ पे क्या किया, उनको जो है वाई के टर्म्स में यहाँ पे चेंज कर दिया। कैसे चेंज किया, जो मैंने यहाँ पे माना है x is equals to a y, तो क्या होगा, जो एक्स की यहाँ पे लोअर लिमिट है वो जीरो, तो एक बार एक्स की जगह जीरो रख दिया तो वाई की लिमिट भी जो हमको कितनी मिल गई, जीरो। और एक बार क्या किया, जो एक्स है इसकी जगह इनफाइनाइट रख दिया तो जो वाई की लिमिट है वो मेरे को यहाँ पे कितनी मिल गई, इनफाइनाइट। तो यहाँ पे जो लिमिट चेंज करके वो मैंने यहाँ पे लिख दी, ठीक है। तो आपको ये चीज़ समझ में आ गई हो कि मैंने जहाँ पे लिमिट्स हैं उनको कैसे चेंज किया है, ठीक है। चलो अब देखो क्या हो जाएगा, मैंने यहाँ पे है ना लिख दिया है putting the values of x and d x in equation one. तो देखो अब क्या हो जाएगा, जो एक्स की वैल्यू और जो डी एक्स की वैल्यू है उनको हम यहाँ पे इक्वेशन वन में पुट कर देंगे, ठीक है। तो बाकी सब कुछ आपका सेम रहेगा। अब देखो यहाँ पे क्या है, ई मतलब कि एक्सपोनेंट है, तो यहाँ पे एक्सपोनेंट की जगह एक्सपोनेंट आ जाएगा। अब देखो क्या है, माइनस का एक्स है, ठीक है। तो जो आपका एक्स है उसकी वैल्यू हमने कितनी मानी है, ए वाई, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, माइनस का ए वाई, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। चलो अब देखो क्या हो जाएगा, क्या है यहाँ पे देखो इसके साथ जो है गुणा में है ना, कौन है, एक्स है, तो एक्स की वैल्यू कितनी है, ए वाई, तो यहाँ पे भी कितना आ जाएगा, ए वाई, है ना। जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पर हम क्या पुट करते जा रहे हैं, ए वाई पुट जो है करते जा रहे हैं, ठीक है। अच्छा और क्या है, एक्स की पावर एन माइनस वन, तो क्या हो जाएगा, ए वाई की पावर एन माइनस वन, ठीक है। अब देखो मेरी बात को ध्यान से यहाँ पे सुनना, देखो डी एक्स है ना, और यहाँ पर हमने डी एक्स की जो वैल्यू है उसको भी निकाला है, तो डी एक्स की जगह कितना आ जाएगा, ए डी वाई, ठीक है। तो हमने सारी की सारी जो वैल्यूज़ हैं एक्स की और डी एक्स की इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दिया, और हमको यहाँ पर जो है ये चीज़ मिल गई है, ठीक है। अब देखते हैं इस क्वेश्चन का सोल्यूशन अगले पेज। यहाँ तक जो अपना क्वेश्चन है वो सॉल्व हो गया है, तो अब करते हैं आगे। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे देखो यहाँ पे आपका ए है, है ना, और यहाँ पे भी आपका क्या है, ए है। तो देखो यहाँ पे ना, यहाँ पे जो ए और वाई है दोनों की जो पावर है वो कितनी है, एन माइनस वन है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो इनकी पावर है उनको यहाँ पे दोनों के लिए अलग अलग कर देते हैं, ठीक है। उससे क्या होगा, और ईजी हमारा क्वेश्चन हो जाएगा। सिंप्लीफाई है ना, जब हम इसको जो सिंप्लीफाई करेंगे तो हमको ईजी लगने वाला है। तो कितना हो जाएगा ई की पावर माइनस का ए वाई। अब देखो क्या हो जाएगा, जो ए की पावर है वो भी एन माइनस वन है और जो वाई की पावर है वो भी एन माइनस वन है, दोनों की पावर सेम है। तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, ए की पावर एन माइनस वन और क्या हो जाएगा वाई की पावर जो है एन माइनस वन, ठीक है। मैंने क्या किया, दोनों की पावर जो है अलग अलग दोनों को दे दी, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। चलो अब देखो यहाँ पे ए है ना, तो अब ए की पावर कुछ नहीं है तो इसका मतलब इसकी पावर कितनी होगी, वन होगी, सीधी सी बात है। और यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका डी वाई, ठीक। चलो अब देखो क्या होगा, यहाँ पे भी ए है और यहाँ पे भी ए है, दोनों किसमें मल्टीप्लाई में है। और आपको पता होगा कि जो आपके बेसिस हैं जब वो सेम रहते हैं और जो है मल्टीप्लाई में रहते हैं तो उनकी पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। तो देखो जो ये वाला ए है इसकी पावर है एन माइनस वन और जो ये वाला ए है इसकी जो पावर है वो है प्लस का वन। तो इसका मतलब साइड में कर देता हूँ तो कितना हो जाएगा, N minus one plus one हो जाएगा, है ना, क्योंकि दोनों की पावर ऐड हो जाएंगी तो वन से वन कैंसिल, तो इसका मतलब जो ए की पावर है वो कितनी आ जाएगी, एन, ठीक। तो gamma n is equals to कितना आ जाएगा, जीरो से इनफाइनाइट, ठीक है, ई की पावर माइनस का ए वाई और कितना आ जाएगा, देखो हमने सॉल्व कर दिया है तो कितना आ जाएगा ए की पावर एन, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, दोनों है ना, देखो ना यहाँ पे ए है और यहाँ पे भी ए है तो बेसिस सेम है और किसमें मल्टीप्लाई में है तो पावर ऐड हो जाएगी तो कितना हो जाएगा N minus one plus one, तो जो है माइनस के वन से प्लस का वन क्या हो जाएगा कैंसिल आउट, तो ए की पावर कितनी आ जाएगी एन, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। चलो अब क्या बच जाएगा यहाँ पे वाई की पावर जो है एन माइनस वन और कितना आ जाएगा डी वाई, ठीक, इतना हमारा आ गया है। चलो अब देखो जो आपका यहाँ ना जो ए की पावर एन है, ठीक है, तो ये आपका कांस्टेंट है और आपको पता होगा कि जो आपके कांस्टेंट रहते हैं वो आपके जो है इंटीग्रेशन के साइन के बाहर आते हैं, उनका इंटीग्रेशन नहीं होता है। तो इसका मतलब क्या होगा, जो ए की पावर एन है इसको हम क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन के साइन के बाहर ले आएंगे, तो कितना हो जाएगा ए की पावर एन जो है बाहर आ जाएगा इंटीग्रेशन साइन के, ठीक है। यहाँ क्या हो जाएगा जीरो से <clears throat> इनफाइनाइट ई की पावर माइनस का ए वाई और कितना हो जाएगा मल्टीप्लाई में y की पावर एन माइनस वन और कितना हो जाएगा डी वाई, ठीक है। यहाँ तक बहुत सिंपल था, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब देखो आपकी एक जो इंटीग्रल है उनकी प्रॉपर्टी होती है, ठीक है।
आपकी क्या करना है?
मैं यहाँ पे जो है साइड में पहले प्रॉपर्टी लिख देता हूँ। देखो आपकी प्रॉपर्टी होती है, है ना, आपका कोई एक फंक्शन है जैसे कि integration of f x d x, ठीक है, तो उसे हम यहाँ पे जो है integration of f y d y के बराबर लिख सकते हैं, ठीक है। इससे आप क्या मतलब समझे, मतलब कि यहाँ पे जो एक्स है उसको हम यहाँ पे जो है वाई से रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। ये आपकी जो है इंटीग्रल की प्रॉपर्टी है। तो यहाँ पे देखो हम क्या करने वाले हैं, <clears throat> ठीक है, हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, गामा एन की जगह गामा एन अभी जो है इसको ऐसे ही रहने दो, ए की पावर एन की जगह ए की पावर एन ही रहेगा, ठीक है। इंटीग्रेशन ऑफ कितना हो जाएगा जीरो, है ना, जीरो से इनफाइनाइट। अच्छा अब देखो यहाँ पे क्या होगा, जहाँ जहाँ आपको वाई दिख रहा है वहाँ वहाँ पे हम क्या कर देंगे, एक्स कर देंगे, क्योंकि ये आपकी जो इंटीग्रल की प्रॉपर्टी है। तो इसका मतलब क्या है कि जो आपका एफ एक्स डी एक्स वाला फंक्शन है वो आपके एफ वाई डी वाई वाले फंक्शन के क्या होगा, बराबर होगा, ठीक है। और जो लिमिट्स है वो वो यहाँ पे चेंज हो जाने वाली है, ठीक है। और देखो लिमिट जो है, है ना, जो यहाँ पे लिमिट्स है वो हमने पहले चेंज कर दी है, ठीक है। एक्स की कितनी जीरो से इनफाइनाइट और जो वाई की है वो भी कितनी जीरो से इनफाइनाइट, तो लिमिट तो चेंज होने वाली है नहीं, तो इसका मतलब हम जो है वाई की जगह एक्स को रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, ई की पावर माइनस का ए एक्स आ जाएगा, है ना, क्योंकि वाई की जगह हम एक्स लिख देंगे, और कितना हो जाएगा, देखो यहाँ पे वाई है तो कितना हो जाएगा एक्स की पावर एन माइनस वन, और जो डी वाई है उसकी जगह भी कितना आ जाएगा डी एक्स, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। चलो अब देखो ये क्या है, ए की पावर एन है, यहाँ पे जो है इस पूरा जो फंक्शन है, है ना, जो पूरा का पूरा इंटीग्रल है इसके साथ मल्टीप्लाई में, इसको अगर हम लेफ्ट हैंड साइड में भेज देंगे तो किसमें चल जाएगा, डिवाइड में, तो कितना आ जाएगा गामा एन अपॉन ए की पावर एन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा इंटीग्रेशन जीरो से इनफाइनाइट एंड लिमिट्स ई की पावर माइनस का ए एक्स मल्टीप्लाई में एक्स की पावर एन माइनस वन और कितना आ जाएगा डी एक्स, ठीक है। तो यही वो आपकी गामा फंक्शन की प्रॉपर्टी है जिसे हमने प्रूव करना था, और ये यहाँ पे बड़ी ईजीली आपकी जो गामा फंक्शन की प्रॉपर्टी है प्रूव हो गई है, ठीक है। तो देखो हमने ये प्रूव यहाँ पे करना था, है ना, ये चीज़ हमने यहाँ पे प्रूव करनी थी और यही आपकी वो जो है आपकी यहाँ पे प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो I hope आपको इस वीडियो से कुछ भी समझ में आया होगा। अगर आप इस वीडियो से कुछ भी सीख करके जाते हैं तो आप जो है वीडियो को लाइक ज़रूर से कर सकते हैं और चाहें तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।